इस बीडियो को देखने से पहले किरपया ध्यान दें इस बीडियो में किसानों की समस्याओं को दिखाया गया है जो कि आप भी एक किसान परिवार से बिलॉंग करते होंगे किरबाइ इस वीडियो को राजनीती की दृष्ट से बिल्कुल ना देखें और हाँ कोई भी राजनीती कमेंट नहीं करेगा यह हमारी आपसे बिनम्र प्रारत ना होगी इस वीडियो में किसी को हतोत साहिद या फिर किसी के बिरोध या सपोर्ट में कोई भी बात नहीं दिखाए गई है जो कि आप देख रहे हैं नूज किलिक मीडिया के माध्यम से आपको दिखाए जा रही है और ये सब कुछ आपके सामने है पस्चिमी उत्तर परदेश के हालात हैं ये किसानों का दर्द आपको दिखाया गया है तो चलिए आपको दिखाते हैं और पशडे पाप हैं सब खादिये के हूं सब उचाड़ दी उचलिए मगर एक बात बताएगे ना अगर आप लोगग की समस्याए हैं मगर फिर भी बार बार भारती जाता पार्टी को जो बहुमत मिलता है वह पश्यमी उत्तर पदेश से ही मिलता है मिला दो बार बार मिला करते हैं एक आपकी पुनियारी समस्याक्या है अब बिंगना मंत्री क्या आपके समस्याका समधान नहीं करते हैं वो भी तो इसी इलाके से नहीं कोई समाधान क्या है आपकी समस्य का समाधान क्या है क्यों नहीं करती सरकार यह जी अध्यान की सरकार है आप सुन रहे हैं कुछ लोग जो दिल्ली में बैठके सोचते हैं की रफाल को लेकर जो विवाद हो रहा है आप बताएगे ताओ आपको क्या लगता है ये सबसे गंभीर वक्ता है अजी बस इतना खोटाटे मरा अनिता करने देंगे ये आवाज है मगर स्वक्त तक जारी रहता है और योगी आदितनात के लिए यहां से जो संदेश उभर कर आ रहा है वो शिंता जनक है आप देखरें यहां पर समस्या क्या है यहां पर आप दो सांडों को देख सकते हैं अब दिक्कत यहां पर यह है कि गाय को तो भगाना बहुत आसान है मगर सांडो से पंगा लेना मुश्किल पड़ता है इस कदर मुश्किल कि लोगों को अपनी जान तक गवानी पड़ती है और यहां आप देख सकते हैं दो सांड बाकाइदा दिखाई दे रहे हैं और उगर सांड और किसानों की समस्या यहीं पर दिखाई देती है यह है पसल बरबाद करती बिल्कुल सहरी हां इक भी बरबाद करती है और क्योंकि पसल नहीं और और सरकार को आप कुछ सरकार से अपने कुछ आप मांग है आपकी कुछ नहीं मांग तो है करते तो नहीं करता नहीं कोई मांग आपको लग रहा है योगी सरकार के दोड़ान हाल में से निकाल ला है उस पर हमला कर रहा है जैसा ये जुन्ड सामने गूम रहा अगर इसको अटाने जांगे तो तुरंट वार कर रहा है देखा ये जुन्ड जिसका जिकर किया जा रहा है अब अगर किसान इन्हें हटाने के लिए जाएंगे तो वो उनके जान के लिए जोके म आप देख सकते हैं वो साट भी किस उग्र तरीके से देख रहा है अब यह किसान कोशिश कर रहे हैं उन्हें भागाने की मगर यह अपने आप में छत्रे से कम नहीं है छत्रे से कम नहीं अगर बहुत ज़्यादा करीब जाएंगे तो जान पर भी बना सकती है तो ये हकीकत है जो पश्यमी उत्तर पदेश के किसानों को सामना करना पड़ रहा है आप देख सकते हैं कि उसने बाकाइदा ये फैंसिंग की हुई है इस फैंसिंग में अपना अलग खर्चा और दूसरी तरफ जानवर जो प्रवेश करता है और इस जानवर पर किसी तरह का कोई भी खाबू पाना जान को जोकिम में डालने के बराबर है क्योंकि आप खुछ जानते हैं कि गाय का मुद्दा योगी की उत्तर पदेश में कितना समवेधन शील है जिर आईए कुछ किसान हैं उनसे बात करते हैं आप मैंसे कुछ हैं यहापर जो जिनके खेतवेध हैं यह बताएंगे कि कितना बड़ा समस्या यह जो जानवर जो आपके खेतों में घृता जादा है क्ष़ी कह रहे हैं लोग क्ष़ार को लूक सादेश कितों कितना जबरदस नुकसां आपको बहुत ज्यादों सामे लूग कोई काबू नहीं कर सकते इन जानवर हों पर किसी तरह कोई कापू नहीं है फॉट निकर सकते जिसां अगर करते हैं तो क्या होता है ऐसकार्व Huj तो यह जानवर एक तरह से आपके लिए डर का सबब बन गये हैं तो आप देख सकते हैं किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि गाये जो है वो कभी दहशत का सबब बन सकती तो कहा जा सकता है कि मोधी और योगी की विरासत जो है वो दिखाई देती है खुले आम यह जो जानवर हैं वो खेतों में खड़ी खेती को बरबाद कर रहे हैं और किसान जो हैं पेबस दिखाई देते हैं पश्यमी उत्तर प्रदेश में माहौल एक पार फिर कर्म है साल 2013 में जब मुसफर नगर में दंगे हुए थे उसके चलते सियासत ने एक ऐसी मोड लिये जिसके बाद भार परती जानता पार्टी को सतर से उपर सीटें उत्तर प्रदेश में मिली थे तैम टाइम चैनल्स जो हैं वो रहूल गांदी के गोतर पर डिबेट करते हैं आज जरूरत है कि हम जाने हविश के असंतोश का हम लोग हैं मलकपुर गन्ना मिल में इस गन्ना मिल के खिलाफ मुक अब आपको याद होगा 2014 में भी आपने चपर फाड़ उन्हें सीटे दी आपकी समस्या का समधान हो गया कोई समस्या का समधान नहीं हुआ पूरी की पूरी जैसी थी वैसी की वैसी है कोई और बढ़की समस्या आप तो पिर भी उन्हें यह पच्छडे है निए यह योगी कि माँ हैं और पच्डे बाप हैं सब खा दिये के हूं सब उचार दिये मगर एक बात बताइए ना अगर आप लोगों की इतनी समस्या हैं मगर फिर भी बार बार भारती जाता पार्टी को जो पहुमत मिल पूरी